है दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Valuation से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जैसे cost, price, value, income, outgoings. ये क्या होते हैं, इन्हें किस टाइप से डिफाइन करते हैं, इन्हें हम इस वीडियो के थ्रू डिटेल में समझेंगे। इसलिए वीडियो पूरा एंड तक देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। और साथ ही वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा और Valuation से रिलेटेड आपको और किसी टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए तो ये भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो अभी हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और जो इंपॉर्टेंट टर्म्स होती है Valuation से रिलेटेड उन्हें भी हम इस वीडियो के थ्रू समझ लेते हैं। तो सबसे पहले टर्म हमारे किससे रिलेटेड है, Cost. तो Cost को हम कैसे डिफाइन करते हैं? It is the original cost of construction और cost of material and labour. It is use to find out the loss of value of property due to various reason. तो Cost क्या होता है, जो हमारा कंस्ट्रक्शन या कोई मटेरियल लेबर है उसे जो हमने परचेस करने के लिए जो Price दिया है उसे को हम क्या बोलते हैं, Cost. और ये Cost हमें यूजफुल होता है हमारी प्रॉपर्टी में लॉस या प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए ड्यू टू वेरियस रीजन। तो Cost को हम और किस टाइप से समझ सकते हैं, जैसे हमें कोई सर्विस लेनी है या कोई प्रोडक्ट बनाना है तो उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जितना हमें खर्चा देना पड़ेगा उस अमाउंट को क्या बोलेंगे हम, Cost. जैसे हमारा कंस्ट्रक्शन का Cost हो गया, मटेरियल को परचेस करने का Cost हो गया, लेबर को हायर करने का Cost हो गया, उसमें हम क्या कर रहे हैं, एक टाइप की हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो उस सर्विस प्रोवाइड करने के लिए या कोई प्रोडक्ट बनाने के लिए जो हमें खर्चा या लागत आती है उसे हम क्या बोलते हैं, Cost. तो ये आपको समझ में आ गया Cost क्या होता है। अब नेक्स्ट हम समझ लेते हैं Price. तो Price को कैसे डिफाइन करेंगे, it is amount of money paid to the seller by purchaser of the property. यानी जब हम कोई प्रॉपर्टी परचेस करते हैं उसके ओनर से और उसे हम जो मनी देते हैं उसे को हम क्या बोलते हैं, Price. तो ये हो गई उस प्रॉपर्टी की Price. तो ये आपको समझ में आ गया Price क्या होती है और Cost क्या होता है। तो ये Cost कैसा होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए कोई प्रोडक्ट है, उसका Cost उस पर एमआरपी लिखा है हंड्रेड रुपीज, लेकिन आपको वो कुछ परसेंट डिस्काउंट देने के बाद आप उस प्रोडक्ट को हंड्रेड रुपीज के बजाय आप एट्टी रुपीज में परचेस करते हो, तो आपने जो मनी दी एट्टी रुपीज, तो वो क्या हो गया उस प्रोडक्ट का Price, लेकिन उस प्रोडक्ट का Cost कितना था, हंड्रेड रुपीज। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू हमने देखा कि जो प्रोडक्ट है उसका Cost कितना था, हंड्रेड रुपीज, लेकिन आपने उसे कितने में खरीदा, एट्टी रुपीज में। तो हंड्रेड रुपीज क्या था उसका Cost, और जो आपने पैसे दिए उस प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए वो क्या हो गया उसका Price. क्योंकि Cost क्या होता है, जब हम किसी प्रोडक्ट को बनाते हैं उसे बनाने के लिए जितना खर्चा आता है उसी को हम क्या बोलते हैं, Cost. तो जो उस प्रोडक्ट का Cost था वो किसने तय किया था, उस प्रोडक्ट को बनाने वाली कंपनी ने। उस प्रोडक्ट को बनाने वाली कंपनी ने उसका Cost कितना रखा, हंड्रेड रुपीज, लेकिन आपको डिस्काउंट की वजह से वो कितने में मिला, एट्टी रुपीज में, जो कि आपने किसको पे किए, सेलर को। तो आपको समझ में आ गया Cost और Price क्या होता है। Cost किसे बोलते हैं, जब हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं उसको बनाने के लिए जो खर्चा आएगा, या हम किसी टाइप की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं या कोई सर्विस आ रही है उसके लिए जो हम खर्चा देते हैं उस खर्चे को हम क्या बोलते हैं, Cost. और Price क्या होता है, जब हम किसी अमाउंट में सेलर से कोई प्रोडक्ट परचेस करते हैं उसके लिए जो हम अमाउंट पे करते हैं उस सेलर को, उसे हम क्या बोलते हैं, उस प्रोडक्ट की Price. तो आपको समझ में आ गया Cost और Price क्या होती है।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं Value. तो Value को कैसे डिफाइन करेंगे? It is the present market value which may not be necessary same as that the cost of an item, it may be higher और लोअर देन Cost. तो जो Value होती है वो क्या होती है, वो जो हमारे प्रेजेंट मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, प्रेजेंट मार्केट की क्या कंडीशन है, उसके बेसिस पे जो प्रोडक्ट है उसका Cost बढ़ भी सकता है या घट भी सकता है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, उस प्रोडक्ट की Value, यानी उस प्रोडक्ट का जो Cost है वो बढ़ रहा है या घट रहा है, उसी को हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट की Value. तो अगर प्रोडक्ट की Value बढ़ेगी तो उसका Cost भी बढ़ेगा और उसकी Value कम होगी तो उसका Cost भी कम होगा। तो इसी को हम बोलते हैं Value, जो किस पर डिपेंड करती है, जो हमारे प्रेजेंट टाइम में मार्केट की क्या कंडीशन है, मार्केट की क्या Value है, उस पर यह डिपेंड करती है। जैसे आपने देखा होगा मार्केट में से बहुत सारे प्रोडक्ट्स रहते हैं जिनकी Value में डेली फ्लक्चुएशन आपको देखने मिलता है, जैसे गोल्ड हो गया, कोई एक्सेसरीज हो गई, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया हो गए, उनकी Value में आपको फ्लक्चुएशन देखने मिलता है और वो किस पर डिपेंड करती है, मार्केट ट्रेंड पे। तो ये आपको समझ में आ गया Value क्या होती है। तो जो अभी हमने Value समझी, ये आपको जो Value आपको डिफरेंट टाइप से देखने मिल सकती है, जैसे market value, scrap value, salvage value. तो ये जो Value होती है कितने टाइप्स की होती है उसे भी हम नेक्स्ट Video में समझेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया Value क्या होती है और उसके कितने टाइप्स होते हैं उसे हम नेक्स्ट Video में समझेंगे। नेक्स्ट आता है Valuer. तो Valuer किसे बोलते हैं? A person involve in doing the work of valuation of various type of property. जैसा कि हमने लास्ट Video में समझा था, वो व्यक्ति जो प्रॉपर्टी का Valuation करता है उसी को हम क्या बोलते हैं, Valuer. तो ये आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट है gross income. तो gross income क्या होता है? It is the total amount of the income including all received from various sources without deducting the outgoings required for collection, loss of income or replacement, taxes, ground rent, maintenance, etc. whatever it may be. यानी ये हमारा टोटल अमाउंट है, जितने भी हमारे Income के सोर्सेस है वहां से जो हमें Income मिल रही है वो हमारी टोटल Income है विदाउट डिडक्ट किए Outgoings के, जैसे कि tax, loss of income, rent, replacement, maintenance या जो भी जितने भी हमारे Outgoings आते हैं उन्हें बिना डिडक्ट किए हमारे जितने भी सोर्स ऑफ Income है, सोर्स ऑफ Income से जितना भी हमारा Income आता है उसी को हम क्या बोलते हैं, gross income. तो ये आपको समझ में आ गया, gross income हमारा वो टोटल Income है जो हमें डिफरेंट सोर्स से मिलता है बिना आउटगोइंग को डिडक्ट किए। तो अब नेक्स्ट हम समझ लेते हैं Net Income. तो Net Income बहुत ईजी है, जो हमारी gross income रहती है उसमें से अगर हम आउटगोइंग को डिडक्ट कर दे तो जो हमारे पास Income बचती है उसी को हम बोलते हैं Net Income. तो इसे कैसे डिफाइन करेंगे? It is the amount left after deducting all outgoings, operational and collection expenses from the gross income. जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया, जो हमारी gross income रहेगी, जितने भी हमारे सोर्स है जहाँ से हमें Income मिलती है, जो हमारी टोटल Income रहेगी उसमें से अगर हम आउटगोइंग को डिडक्ट कर दे तो जो हमारे पास Income बचती है उसी को हम क्या बोलते हैं, Net Income. तो ये आपको समझ में आ गया Net Income क्या है। तो अभी हमने gross income और Net Income समझा। तो gross income में क्या हो रहा था, जितने भी हमारे सोर्सेस थे Income आने के, जहां से हमें टोटल अमाउंट ऑफ Income मिल रहा था उसमें हम क्या कर रहे थे, आउटगोइंग को डिडक्ट नहीं कर रहे थे, उसमें हमारे आउटगोइंग वैसी की वैसी हमने इंक्लूड कर रखी थी, तो उस Income को हम क्या बोल रहे थे, gross income. लेकिन जो हमारी Net Income थी उसमें हम क्या कर रहे थे, जो हमारे पास टोटल अमाउंट आ रहा है उसमें से हम आउटगोइंग को डिडक्ट कर दे रहे, तो जो हमारे पास Income बच रही है उसे हम क्या बोल रहे थे, Net Income. तो इन दोनों टर्म्स में आपको एक टर्म देखने मिली आउटगोइंग। तो अब आउटगोइंग क्या होती है उसे भी हम समझ लेते हैं। तो नेक्स्ट हम समझ लेते हैं Outgoings को। तो आउटगोइंग को हम कैसे डिफाइन करेंगे, the expenses that are required to be incurred in order to maintain the revenue of the building. It includes municipal tax, property tax, annual repair maintenance and sinking fund etcetera.
यानी आउटगोइंग को हम कैसे डिफाइन करेंगे, यानी हमारी कोई प्रॉपर्टी या बिल्डिंग है जिस पे जितना भी खर्चा आता है बाहर से, जैसे हो गया हमारा municipal tax, property tax, annual repair and maintenance, sinking fund, electricity, यानी जितने भी हमारे एक्सपेंसेस है उसी को हम क्या बोलते हैं आउटगोइंग, जो कि हमारे किसके लिए खर्चा हो रहा है, जो हमारी प्रॉपर्टी है उसके रख रखाव के लिए, मेंटेन के लिए, या जो हमारी बिल्डिंग है जो उसमें जो हमें सुविधा चाहिए उसके लिए जो खर्चा आता है ऊपर से, उसी खर्चे को हम क्या बोलते हैं Outgoings. तो ये आउटगोइंग कितने टाइप्स की होती है उन्हें भी हम समझ लेते हैं। तो जो आउटगोइंग होती है वो आपको डिफरेंट टाइप से देखने मिलेगी, तो उन्हें भी हम समझ लेते हैं डिटेल में। तो सबसे पहले आउटगोइंग आपको किस फॉर्म में देखने मिलती है, tax के फॉर्म में, जो कि एक कंपलसरी होता है, क्योंकि जितने भी लोग होते हैं उन्हें कुछ ना कुछ tax पे करना पड़ता है, चाहे वो वाटर से रिलेटेड हो गया या प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो गया या लैंड tax, ये सभी उसे tax पे करने ही पड़ते हैं गवर्नमेंट को या म्युनिसिपल कम्युनिटी को। तो इसी को हम बोलते हैं आउटगोइंग। तो अब टैक्सेस को भी हम समझ लेते हैं। This are the annual taxes paid by the owner such as wealth tax, property tax, municipal tax, ये इन सभी को क्या बोलते हैं हम tax. और ये सारे टैक्सेस हमारे किस पे डिपेंड करते हैं, हमारी प्रॉपर्टी की Value पे। तो जो हमारे टैक्सेस होते हैं वो हमारी Net Income का 10 से 25% तक होता है, यानी हमारे जितने भी सोर्सेस है जो हमको Income आ रही है आउटगोइंग को डिडक्ट करने के बाद, उस Income का 10 से 25% होता है ये टैक्सेस। अब नेक्स्ट है मैनेजमेंट एंड कलेक्शन चार्जेस। तो ये जो मैनेजमेंट एंड कलेक्शन चार्जेस है ये आपको बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के लिए देखने मिलेंगे या अपार्टमेंट्स के लिए आपको देखने मिलेंगे, क्योंकि उन बिल्डिंग्स और अपार्टमेंट को रख रखाव करने के लिए कुछ सिक्योरिटी गार्ड, स्वीपर, ये सभी हम लगाते हैं जो हमारी बिल्डिंग की सिक्योरिटी को देखते हैं और उसके मैनेजमेंट पे ध्यान देते हैं। तो इनके लिए जो हमें ऊपर से खर्चा करना पड़ता है उस टाइप की आउटगोइंग को हम क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट एंड कलेक्शन चार्जेस। तो इसे हम कैसे डिफाइन करेंगे, This include security guard, sweeper etcetera applicable only for big buildings and apartment. Up to 10% of the gross income revenue is kept aside for this expenses. यानी जो हमारी gross income है, यानी जितने भी हमारे Income है प्लस आउटगोइंग, उस Income का हम अलग से 10% रेवेन्यू निकाल के रखते हैं इस मैनेजमेंट और कलेक्शन चार्जेस के लिए। तो ये आपको समझ में आ गई वाली Outgoings. अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं रिपेयर्स के लिए। तो जो हमारे बिल्डिंग या प्रॉपर्टी के रख रखाव में या रिपेयर्स के लिए या उसे मेंटेन करने के लिए जो हमें खर्चा लगता है, तो उस टाइप के आउटगोइंग को हम किसके अंदर इंक्लूड करते हैं, रिपेयर्स के अंदर। तो जो रिपेयर्स होता है वो इमीडिएट भी हो सकता है और एनुअल भी हो सकता है। यानी अगर हमारी प्रॉपर्टी में कहीं रिपेयर की जरूरत है तो उसे हम इमीडिएट भी करा सकते हैं, या हम चाहे तो उसे एनुअली भी रिपेयर कर सकते हैं कि हर साल हमें इसको रिपेयर करना है, जैसे पेंट लगाना हो गया, प्लास्टरिंग करना हो गया, या कोई अदर स्ट्रक्चर को फिक्स करना हो गया। ये सभी किसके अंदर आते हैं, रिपेयर के अंदर। तो रिपेयर्स को भी हम समझ लेते हैं। द रिपेयर्स में बी इमीडिएट और annual. This repairs are must to be maintain building, यानी हमारी बिल्डिंग को मेंटेनेंस करने के लिए हम रिपेयर प्रोवाइड करते हैं। तो जो हम अमाउंट स्पेंड करते हैं रिपेयर के लिए वो किस पर डिपेंड करता है, age, construction, nature of building. और जो हम रिपेयर्स के लिए जो अमाउंट प्रोवाइड करते हैं वो मेनली 10% हो सकता है हमारे ग्रॉस रेंट का। लेकिन कई बार आपको देखने मिलता है जो हमारे बिल्डिंग का एनुअल रिपेयर और मेंटेनेंस होता है उसके लिए जो हम Cost देते हैं वो हमारे कंस्ट्रक्शन Cost का 1 से 1.5% तक का होता है, ये भी आपको देखने मिलता है। लेकिन अगर आपको gross income के थ्रू समझना है तो उसके लिए लगभग कितना होता है, 10% तक। लेकिन अगर कंस्ट्रक्शन Cost के बेसिस पे निकाले तो कितना आता है वो 1 से 1.5% के बीच में।
अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं इंश्योरेंस। तो जो इंश्योरेंस के लिए जो हम अमाउंट पे करते हैं, यानी जो हमारी बिल्डिंग को सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं किसी भी नेचुरल हैजर्ड्स के लिए या थेफ्ट पॉलिसी के अगेंस्ट जो हम इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं हमारी प्रॉपर्टी के लिए, उसके लिए भी हमें कुछ अमाउंट पे करना पड़ता है। तो उसी अमाउंट को भी हम आउटगोइंग कंसिडर करते हैं और वो किसके अंदर आता है, इंश्योरेंस के अंदर। The amount of actual insurance premium is considered as outgoing expenses. The premium paid by owner for fire और theft policy of the structure is to be considered as outgoing. यानी जो हमारी प्रॉपर्टी का जो हम बीमा कराएंगे उसके लिए जो हम पैसे या अमाउंट देंगे उसको भी हम आउटगोइंग के अंदर कंसिडर करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया, इंश्योरेंस भी एक हमारी आउटगोइंग ही हो गई है। नेक्स्ट आता है लॉस ऑफ रेंट। तो this is also an outgoing in case a building is not fully occupied by the tenants, this has to be deducted from gross income. तो इसे हम कैसे समझेंगे, ये भी एक हमारे आउटगोइंग का ही टाइप हो गया। लेकिन अगर कोई बिल्डिंग है जिसमें हम रह रहे, वो बिल्डिंग हमारी नहीं, उसमें हम क्या रह रहे हैं एज ए किराएदार यानी टेनेंट्स, तो उसमें क्या करना पड़ता है, हमें उस बिल्डिंग का कुछ किराया देना पड़ता है, या मंथली हो या ईयरली हो, वो हमें किराया देना पड़ता है। तो वो किराए को भी हम क्या करते हैं, एक आउटगोइंग कंसिडर करते हैं और उसे हम किसमें से डिडक्ट करते हैं, जो हमारी gross income है उसमें से हम उसे डिडक्ट करते हैं और जो हमारा ओनर है, बिल्डिंग का जो ओनर है जिसकी बिल्डिंग में हम रह रहे हैं, उसे हम वो पैसा देते हैं। तो इसे भी हम क्या बोलते हैं, लॉस ऑफ रेंट। ये भी हमारी क्या हो गई एक आउटगोइंग, जो किसके लिए लागू होता है, टेनेंट्स के लिए, यानी ओनली किराएदार के लिए ये लागू होता है लॉस ऑफ रेंट। ये भी हमारे एक आउटगोइंग का टाइप हो गया। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मिसेलनियस। तो जो मिसेलनियस होता है उसमें क्या होता है, ये ओनली अपार्टमेंट या जो बिग बिल्डिंग्स होती है उनके ऊपर ही डिपेंड करता है। जैसे हमारे बिल्डिंग में कोई लाइटिंग लगानी रही, एक्सपेंडिचर करना रहा लिफ्ट मैन के लिए, या जो हमारे कॉमन प्लेसेस होते हैं जैसे गार्डन हो गया, रोडवेज हो गया, पैसेज हो गया, वहाँ पे हमें कोई लाइट प्रोवाइड करनी है, उसके लिए भी हमें अदर से एक्सपेंसेस करने पड़ते हैं। तो इस टाइप के जो अदर चार्ज आते हैं जो ओनर पे करता है उसको भी हम किसमें आउटगोइंग में कंसिडर करते हैं और वो किसके अंदर आते हैं, मिसेलनियस के अंदर। तो इसे भी हम समझ लेते हैं। This expenses related to big building, this consist lighting of common places, expenditure of liftman and other similar charges which are paid by owner. यानी इस टाइप के जो चार्जेस है जैसे लिफ्टमैन को हायर करना, उसके ऊपर जो खर्चा आएगा, कॉमन प्लेसेस पे लाइटिंग प्रोवाइड करना जिससे कि अच्छी रोशनी मिले, और इसके अलावा जो सिमिलर चार्जेस आते हैं जो कि ओनर पेड करता है, तो इस टाइप के एक्सपेंसेस को भी हम क्या बोलते हैं, आउटगोइंग। और इन एक्सपेंसेस को हम किस टाइप से डिफाइन करते हैं, मिसेलनियस के थ्रू। तो ये आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट है sinking fund. तो sinking fund थोड़ा अच्छे से समझना। At the end of utility period of the property, it is either to be reconstructed, rebuilt and replaced. The fund set aside for this purpose is calling sinking fund. This annual sinking fund is also taken as outgoing. यानी जो हमारी कोई बिल्डिंग है या प्रॉपर्टी है जो कि एक टाइम पे पूरी तरह से यूज हो ही जाएगी, यानी जो उसका यूटिलिटी पीरियड है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, यानी उसका उससे ज़्यादा यूज नहीं कर सकते। तो उसमें हम क्या करते हैं, जब वो पूरी तरह से यूज कर लेंगे हम उस बिल्डिंग को, तो हम क्या करेंगे, उस बिल्डिंग को हम दोबारा बनाएंगे या उसे हम रिप्लेस कर देंगे। उसे दोबारा बनाने और रिप्लेस करने के लिए जो हम अमाउंट अलग से जमा करके रखते हैं उस अमाउंट को हम क्या बोलते हैं, sinking fund. जो इसका मेन पर्पस क्या होता है, जब हमारे बिल्डिंग का यूटिलिटी पीरियड खत्म हो जाएगा उस टाइम पे हम क्या करेंगे, उस बिल्डिंग को रिप्लेस करेंगे, रिबिल्ड करेंगे या रिकंस्ट्रक्ट करेंगे। तो उसके लिए जो हम फंड जमा करके रखते हैं उसी फंड को हम क्या बोलते हैं, sinking fund. तो जो हम पैसे जमा करते हैं हमारे sinking fund के लिए उसे भी हम आउटगोइंग ही बोलते हैं, वो भी हमारे आउटगोइंग के अंदर ही कंसिडर की जाती है। तो जो sinking fund होता है वो भी हमारा एक आउटगोइंग का टाइप ही हो गया।
तो ये आपको समझ में आ गया कि आउटगोइंग क्या होती है और वो कितने टाइप से हमारी आउटगोइंग आपको देखने मिलती है हमारी प्रॉपर्टी के ऊपर, ये भी आपको समझ में आ गया। वो कौन कौन सी थी, टैक्सेस हो गया, मैनेजमेंट हो गया, रिपेयर हो गया, इंश्योरेंस हो गया, लॉस ऑफ रेंट, मिसलेनियस और sinking fund. तो ये आपको समझ में आ गया हमारी आउटगोइंग कितने टाइप की होती है। और ये सारी चीजें आपको कहाँ देखने मिलेगी, जब भी आप Valuation करोगे किसी प्रॉपर्टी का तो उस टाइप पे भी ये सारे फैक्टर अफेक्ट करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया, ये Valuation से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थी, ये आपको बहुत बार देखने मिलेगी। तो आज के Video में बस इतना ही। आज के इस Video में हमने क्या क्या सीखा, जो इंपॉर्टेंट टर्म्स थे जैसे cost, price, value, valuer, income, outgoings, ये क्या होती है, किसे डिफाइन करते हैं, आज के इस Video में हमने इसे डिटेल में समझा। तो I hope आपको Video समझ में आया। तो अगर Video आपको समझ में आया और Video आपके लिए हेल्पफुल है तो Video को जरूर लाइक करना, साथ ही इस Video को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना जिससे ये इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके और उनका भी नॉलेज गेन हो सके। और साथ ही कमेंट करके आप मुझे ये बताना कि आपको Video कैसा लगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में, जब तक अपना ध्यान रखना। Thank you so much.